The Mauryan dynasty part one Chandraguptamaurya. दूसरे पार्ट में हम अशोका और बिंदुसार के बारे में पढ़ेंगे। की पॉइंट्स यानी हम इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे? Origin of Mauryas, Chandragupta Maurya, earlier life, meeting with Chanakya, conquest of Chandragupta Maurya, इसके अंदर failure in the attack on Magadha, Chandragupta Maurya meets Alexander, revolt in the northern states and conquest of Punjab, फिर organisation of army and conquest of Magadha, फिर battle with Seleucus, other conquest and his death. Very important administration of Chandragupta Maurya, central, provincial, local, judicial, revenue, spy system and military administration. Origin of Mauryas. Mauryas के ओरिजिन के बारे में हिस्टोरियन के दो राय हैं, दो डिफरेंट ओपिनियन है। पहला कि वो शूद्रास थे, दूसरा कि वो क्षत्रियास थे। वो कंक्लूजन और इन्फॉर्मेशन निकाल के देखें तो वो शूद्रास नहीं बल्कि क्षत्रियास थे। Chandragupta Maurya, earlier life of Chandragupta Maurya में हम पढ़ेंगे कि हमारे पास कोई भी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन नहीं है उनकी अर्लियर लाइफ के बारे में, लेकिन मुद्रा राक्षस, पुराणास और महावंशा टीका के बारे में इनसे हमें पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो चीफ ऑफ द मयूरास थे। हमें उनके जो फादर उनका नाम नहीं पता, इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है इसकी, लेकिन हमें पता है कि एक राजा ने उन्हें इन्वेजन में मार दिया था। उसके बाद उनके जो मदर थी चंद्रगुप्त मौर्य की, वो हेल्पलेस हो गई थी और वो पाटलिपुत्र में रहना उन्होंने स्टार्ट कर दिया था। चंद्रगुप्ता ने जो अपनी लाइफ पास करी है वो पिकॉक्स और हंटर्स के बीच में रह के उनके पालन पोषण जो हुआ है उनके बीच में हुआ है। वो बहुत ही प्रॉमिसिंग चाइल्ड थे, वो बॉर्न लीडर थे, उनके पास बहुत कैपेबिलिटी थी। इसी वजह से नंदा किंग ने उन्हें कमांडर इन चीफ बनाया था अपनी आर्मी का मगधा में। चंद्रगुप्त मौर्य बहुत ही पॉपुलर हो गए थे लोगों के बीच में और इसी वजह से नंदा किंग ने उन्हें मारने का प्लान बनाया, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए और चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो मगधा से चले गए कहीं बाहर और भाग गए अपनी जान बचा के। मीटिंग विद चाणक्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने अब डिसाइड कर लिया था कि वो नंदा डायनेस्टी को डिस्ट्रॉय कर देंगे, लेकिन उनके पास इतनी बड़ी आर्मी नहीं थी। चाणक्य जो थे उनको भी इंसल्ट करी गई थी उनकी भी नंदा किंग के द्वारा। तो एक बार वो ऐसे ही घूम रहे थे तो उन्हें एक ब्राह्मण दिखे, चंद्रगुप्त मौर्य दिखे उन्हें। उन्होंने उस, उन्हें तक्षशिला ले गए वो उन्हें और सारी एजुकेशन दी वहाँ पे उन्होंने, और सेवन टू एट इयर्स लग गए उन्हें आइडल किंग बनाने में। चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने एक बहुत बड़ी सेना तैयार की और मगधा पे हमला किया जिसमें वो जीत गए और चंद्रगुप्त मौर्य को थ्रोन मिल गया। Conquest of Chandragupta Maurya. Chanakya और चंद्रगुप्त मौर्य ने दोनों ने मिलकर एक साथ रिवेंज लेने की सोची नंदा किंग से। सबसे पहले आता है failure in the attack on Magadha. जब उन्होंने सबसे पहली बार अटैक किया मगधा पे तो वो हार गए थे चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य दोनों ही।
और वो फर्स्ट में जाके छुप गए। लेकिन बाद में उन्हें अपनी मिस्टेक का रियलाइजेशन होता है कि उन्होंने गलत किया, बॉर्डर एरिया पे अटैक ना करके सेंटर में अटैक किया। दूसरा आता है Chandragupta Maurya मीट्स अलेक्जेंडर। Chandraguptamaurya और चाणक्य दोनों ये चाहते थे कि अलेक्जेंडर जो है उनकी मदद करे वॉर में, मगधा वॉर में। मगधा में जब उन्होंने अटैक करने की सोची, लेकिन अलेक्जेंडर ने मना कर दिया और उनका चंद्रगुप्त मौर्य का इंसॉल्वेंट बिहेवियर देख के वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। Revolt of the northern state and conquest of Punjab. Alexander जो है, अलेक्जेंडर का रूल था उस टाइम पे पंजाब के ऊपर। तो जो इंडिया के लोग थे उन्होंने कहा कि हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे और भी ज़्यादा उनका रूल, तो उन्होंने इसके अगेंस्ट रिवोल्ट करनी स्टार्ट कर दी। तो डिससेटिस्फैक्शन की माहौल हो गया नॉर्थर्न स्टेट्स और पंजाब में। जब अलेक्जेंडर अपनी कंट्री से वापस आए तो तब उन्होंने देखा कि यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा हेट्रेड फैली हुई है उनके अगेंस्ट में। फिर जब वो चले गए वापस अपनी कंट्री में तो उन्होंने गवर्नर्स को दे दिया कि यहाँ पे वो एडमिनिस्ट्रेशन देख लेंगे, लेकिन उन्हें मार दिया गया और वो कुछ भी नहीं कर पाए। अलेक्जेंडर की डेथ हो गई मिडवे में जब वो अपने कंट्री में जा रहे थे। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने वहाँ के लोगों को ऐसा कहा कि हम इंडियंस हैं, हमारे ऊपर कोई दूसरा राज नहीं कर सकता। एक तरीके से उन्होंने ये कहा कि ग्रीक हम पे राज नहीं कर सकते। तो जब अलेक्जेंडर की डेथ हो गई उसके बाद, और जब weak position of Punjab, hate for the foreign rule, इन सब ये जो सिचुएशन हुई, इसकी वजह से चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य को फ़ायदा फ़ायदा हुआ और उन्होंने पंजाब को कैप्चर कर लिया अपनी आर्मी के थ्रू, उसकी हेल्प के थ्रू। और पंजाब और कुछ नॉर्थर्न जो स्टेट्स थी उन पे उन्होंने अपना हक जमा लिया। Organisation of army and conquest of Magadha. Chandragupta Maurya की आर्मी में बहुत सारे अलग-अलग जगहों से सोल्जर्स ले रखे थे उन्होंने, पंजाब, गांधार, कंबोजा, किरात, पर्शिया और ग्रीस से। चंद्रगुप्त मौर्य थे, उन्होंने ट्रीटी साइन करी पर्वतक किंग के साथ कि तुम जो किंग थे वो उन्हें मगधा में जब वो अटैक करे तो उसमें हेल्प करेंगे। तो जब नंदा किंग और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में लड़ाई हुई, बैटल हुई, तो उन्होंने उन्हें सपोर्ट किया। जो नंदा किंग थे वो हार गए और जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उन्हें थ्रोन पे बिठा दिया गया। 323 मतलब 323 और 321 बीसी के बीच में। और जो पंजाब थी और वैली ऑफ यमुना और गंगा था, वो जो जगह था या वो जो एरिया था वो उनके एम्पायर में इंक्लूड हो गया। बैटल ऑफ सेलुकस, मैंने बताया था जब वो वहाँ से चले गए थे तो उन्होंने गवर्नर्स के हाथ में दे दी थी, लेकिन वो मर गए थे। लेकिन उससे पहले वॉर ऑफ सेसेशन हुई थी गवर्नर्स के बीच में, उसमें सेलुकस जीत गए थे और उन्होंने कब्जा कर लिया था और वो ग्रीक एशियाटिक एम्पायर के राजा बन गए थे, जिसके अंदर बेबीलोन, Bactria and Afghanistan आता है। सेल्यूकस चाहते थे कि वो पूरे इंडिया पे कब्जा करे और इसके लिए उन्होंने प्लानिंग स्टार्ट कर दी, लेकिन जब तक पॉलिटिकल कंडीशन इंडिया की चेंज हो चुकी थी बहुत ज़्यादा और उन्हें वो समझ में नहीं आई। बैटल हुई चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के बीच में 305 बीसी में, 305 बीसी में मतलब। सेल्यूकस उसमें हार गए और उन्होंने ट्रीटी साइन की चंद्रगुप्त मौर्य के साथ, जिसके अंदर मैट्रिमोनियल रिलेशंस बनाए गए दोनों के, दोनों किंग के बीच में। हेलन जो कि डॉटर थी सेल्यूकस की, उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ उनकी शादी करवा दी और खादर, काबुल, हेरात और बलूचिस्तान गिफ्ट में दे दी चंद्रगुप्त मौर्य को। चंद्रगुप्त मौर्य ने 500 एलिफेंट दिए सेल्यूकस को और सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को एज अ एम्बेसडर चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में भेज दिया। अदर कॉन्क्वेस्ट, चंद्रगुप्त मौर्य ने जब नॉर्थन इंडिया में अपना राज जमा लिया तो उन्होंने सोची कि मैं पूरे साउथर्न इंडिया को भी कैप्चर कर लेता हूँ। लेकिन यहाँ पे हिस्टोरियन के दो डिफरेंट ओपिनियन हैं। एक कहते हैं, एक जो सेशन है या एक जो ओपिनियन है वो ये है कि उन्होंने डेक्कन पे हमला किया, उसे जीत लिया। दूसरे हिस्टोरियन का ऐसा मानना है कि उन्होंने हमला नहीं किया बल्कि वो तो अशोका के उसका है। लेकिन अगर देखा जाए तो इंस्क्रिप्शन ऑफ अशोका और लिविंग प्रूफ जहाँ तक कहते हैं वो ये कहते हैं कि अशोका ने साउथ इंडिया पे कैप्चर करा था, उन्होंने कैप्चर किया था हमला करके, चंद्रगुप्त मौर्य ने नहीं किया। सेवेंथ आता है हिज डेथ। तो 298 बीसी में उनकी डेथ हो गई थी। जैन लिटरेचर के अकॉर्डिंग चंद्रगुप्त मौर्य ने जैनिज्म अपना लिया था अपने आखिरी दिनों में, अपनी लाइफ के आखिरी दिनों में, और उसके बाद वो साउथ में चले गए थे बिंदुसार को अपना किंगडम देकर। ये मैप है Mauryan Empire का, कहाँ तक Mauryan Empire है एक बार देख लीजिए। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ चंद्रगुप्त मौर्य, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो ऐसे पहले नेशनल मोनार्क थे इंडिया के, जो कि बहुत ही पावरफुल थे। उनके पास या उनका किंगडम जो था वो बहुत पावरफुल था। पॉलिटिकल यूनिटी उन्होंने बनाई रखी थी इंडिया में। यूनिफॉर्मिटी और एफिशिएंसी उनके एडमिनिस्ट्रेशन के मेन इंग्रेडिएंट्स थे। अब आता है एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर कितने पार्ट्स जो central, provincial, local, judicial, revenue, spy system और मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन। सेंट्रल में मतलब जो मेन है, प्रोविंशियल में जो स्टेट पे है, और लोकल में जो उससे नीचे है, और जुडिशियल कैसे सिस्टम है, सब कुछ इसमें पढ़ेंगे। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन, इसमें दो लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, किंग और दूसरा मंत्री परिषद या फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। किंग की बात करें तो supreme authority of the state, appointment minister की या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के किंग ही लेते हैं। Commander in chief of of the army king है।
पीपल उन्हें फाउंटेन ऑफ जस्टिस मानते हैं, किंग को as a fountain of justice मानते हैं। जो किंग है वो एडवाइस लेते हैं मंत्री परिषद से। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो कौन अपॉइंट करता है? किंग अपॉइंट करता है। क्यों? डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर की वजह से, जिससे कि पावर जो है सारी उनके हाथ में ना हो, कुछ डिवाइड भी हो जाए, और इससे एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो एफिशिएंट होता है। मंत्री परिषद की बात करें तो मंत्री परिषद जो है उसे किंग अपॉइंट करता है, मैंने पहले ही बताया। वो किंग को एडवाइस देते हैं स्टेट अफेयर्स में, और 18 और मिनिस्टर्स होते हैं। कौटिल्य खुद एक प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और उनके अलावा 18 और, और अदर मिनिस्टर्स थे। ठीक है, हर एक डिपार्टमेंट के वो हेड थे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होते हैं हर डिपार्टमेंट का, जैसे इंडिया में भी है डिफेंस के मेन डिफेंस मिनिस्टर, उनके डिपार्टमेंट अलग है। तो जो मीटिंग होती थी काउंसिल की वो एक सीक्रेट प्लेस में होती थी जहाँ पे थोड़ी प्राइवेसी हो। मेन फंक्शन जो काउंसिल का वो था एडवाइस देना किंग को, पर किंग के ऊपर डिपेंड करता कि वो उनके एडवाइस पे एक्ट करे या ना करे, पर काउंसिल का काम था एडवाइस देना। आता है प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन। प्रोविंशियल का मतलब स्टेट वाइज जैसे अब है, तो जो एम्पायर था वो बहुत बड़ा था, Chandraguptamaurya का जो एम्पायर था वो बहुत ज़्यादा बड़ा था, तो एक पोजीशन पे रह के वो इतने बड़े एम्पायर को तो संभाल नहीं सकते। इसी वजह से उन्होंने चार प्रोविंसेस में डिवाइड कर रखा था अपना एम्पायर। सबसे पहला आता है प्राच्य प्रोविंस ऑफ मगधा, जिनकी कैपिटल क्या थी? पाटलिपुत्र थी। उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, असम, उड़ीसा, ये सारे इंक्लूड होते हैं इस प्रोविंस में, और डायरेक्ट कंट्रोल था किंग का इस प्रोविंस के ऊपर। दूसरा आता है Uttarapath, north west province. Takshashila जो है वो कैपिटल था इस प्रोविंस का, और मॉडर्न अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, पंजाब, सिंध, कश्मीर आता है इसमें। अवंतीपथ जो वेस्टर्न प्रोविंस था, उज्जैन कैपिटल था और प्रेजेंट मालवा, गुजरात और राजस्थान आता है। दक्षिणापथ साउथर्न प्रोविंस, इसकी कैपिटल जो थी वो सुवर्णगिरी थी। जो एडमिनिस्ट्रेशन है प्रोविंस का जो देखते हैं वो एक इंसान देखता है जिसे हम गवर्नर कहते हैं। गवर्नर को उस टाइम पे कुम्हार कहते थे। जो स्पाई थे वो अपॉइंट किए जाते थे किंग के द्वारा रिपोर्ट्स लेने के लिए, एफिशिएंट कंट्रोल रखने के लिए अपने ऑफिसर्स पे और गवर्नर्स पे। अब आता है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन जो स्टेट के नीचे, तो उसमें दो हिस्से कर रखे हैं उन्होंने, municipal administration, rural administration. Municipal जैसे हमें पता है यहाँ पे अब भी ऐसा होता है, शहरी थोड़ा, रूरल मतलब थोड़ा गाँव का, उसके भी डिवाइड करा है। सबसे पहले आते हैं हम म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन पे। तो म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर Chandraguptamaurya के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट क्वालिटी थी, ओरिजिनलिटी थी। चीफ एडमिनिस्ट्रेटर जो सिटी का होता था उसे हम कहते थे नगर अध्यक्ष। कौटिल्य और मेगास्थनीज के रिकॉर्ड्स के अकॉर्डिंग पे हम कहें तो जो एडमिनिस्ट्रेशन था सिटी का वो एक काउंसिल देखती थी जिसमें थर्टी मेंबर्स होते थे, जिससे कि एक प्रॉपर एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन हो। तो ये काउंसिल जो है इसमें सिक्स बोर्ड्स थे, सिक्स बोर्ड्स के अंदर फाइव मेंबर्स थे, मतलब एक बोर्ड है तो उसमें पाँच मेंबर, दूसरे वाले में पाँच, तो छः बोर्ड में पाँच पाँच मेंबर्स थे।
तो सबसे पहला जो बोर्ड है वो है इंडस्ट्रीज़ और हैंडीक्राफ्ट्स का। इस बोर्ड का काम था कि डेवलपमेंट देखे कॉमर्स और इंडस्ट्रीज़ का। ड्यूटी थी इस बोर्ड की कि वो लेबर की वेजेस को फिक्स करे और नेसेसरी अरेंजमेंट्स करवाए for the fixation of standard of raw material. यहाँ पे लॉ है, यहाँ पे रॉ आएगा। जो इंडस्ट्रीज़ में रॉ मटेरियल यूज़ होता है उसका स्टैंडर्ड देखना। दूसरा था बोर्ड ऑफ फॉरेनर्स। इस बोर्ड का काम था कि वो कितने फॉरेनर्स सिटी में आ रहे हैं बिजनेस के लिए उसका रिकॉर्ड रखें। दूसरा बोर्ड ऑफ सेंसस, कितने बर्थ हुए, कितनी डेथ हुई, तो पॉपुलेशन का रिकॉर्ड रखना इस बोर्ड का काम था। ड्यूटी थी इस बोर्ड की कि बर्थ और डेथ्स सिटी में कितने हो रहे हैं वो रजिस्टर करना। दूसरा आता है board of weights and measures, तो वेट्स और मेजर्स का काम जो था ये बोर्ड देखता था। Fifth board, board of manufacture goods, कितने गुड्स मैन्युफैक्चर हो रहे हैं इंडस्ट्रीज़ में, फैक्ट्रीज में, ये रिकॉर्ड रखना इस बोर्ड का काम था। और ये भी देखना कि पुराने आर्टिकल्स जो हैं, पुरानी चीज़ें, सामान जो है वो नए वाले में मिक्स करके बेची ना जा रही हो। छः, बोर्ड ऑफ टैक्सेशन, तो टैक्स वगैरह, सेस टैक्स देखना जो गुड्स सोल्ड हो रहे हैं उन पे, ये काम इस बोर्ड का था। हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक, एक इंचार्ज होता था हर एक डिस्ट्रिक्ट में, जिसे हम कहते थे सातिक। दूसरा आता है रूरल एडमिनिस्ट्रेशन, गांव में कैसा था, तो गांव में पंचायती राज था। जो हेड ऑफ अ विलेज था उसे हम कहते थे ग्रामिक, जो कि एक एक्सपीरियंस्ड पर्सन था, उसे कोई भी सैलरी नहीं मिलती थी स्टेट से, और विलेजेस उसे इलेक्ट करते थे। ग्राम सभा जो थी वो असिस्टेंट या असिस्ट करने के लिए बनी थी ग्रामिक को। पांच या दस विलेजेस जो थे वो गोपा की ड्यूटी थी, वो इंचार्ज था उनका। और जो गोपा था वो क्या चेक करता था, वर्क चेक करता था ग्रामिक का। और गोपा का वर्क कौन चेक करता था, स्थानिका। और स्थानिका का वर्क गवर्नर चेक करता था और गवर्नर का किंग हिमसेल्फ। तो जैसे मैंने किंग, गवर्नर, स्थानिका, गोपा और ग्रामिक लिखा हुआ है, तो मैंने ऐसे लिखा हुआ है कि ग्रामिक का वर्क कौन चेक करेगा, गोपा। गोपा का वर्क कौन चेक करेगा, स्थानिका। स्थानिका वर्क चेक करेगा गवर्नर, और गवर्नर का चेक करेगा किंग। तो ऐसे नीचे से ऊपर काम चेक होंगे और किंग तक जाएंगे। आता है जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन। तो मैगस्थनीज और अर्थशास्त्र के अकाउंट से पता चलता है कि जुडिशियल सिस्टम जो था Chandraguptamaurya का, वो दो हिस्सों में बटा हुआ था, मतलब दो तरह के कोर्ट होते थे, एक तो सिविल और दूसरा क्रिमिनल। जो जजेस थे क्रिमिनल कोर्ट के, उन्हें हम कहते थे प्रदेशता, और दूसरा जो जज होते थे सिविल कोर्ट के, उसे हम कहते थे व्यवहारिका। और जो सिटी जजेस थे, जो सिटी में जजेस थे, उन्हें हम महामांत्रास कहते थे। दूसरा डिस्ट्रिक्ट जजेस को हम कहते थे राजुकस। तो विलेज कोर्ट्स में जो मजिस्ट्रियल पावर्स थी वो एल्डर्स एक्सरसाइज करते थे उसे। विलेजेस के जो एल्डर्स जिसे हम पंच, पंचास कहते हैं ना, जैसे पंचायत होती है उसमें पांच लोग होते थे, तो पंचायत उन पावर्स को यूज़ करती थी।
अब आता है रेवेन्यू सिस्टम कैसे था, तो चाणक्य कोई भी एक बॉर्न पॉलिटिशियन नहीं थे, पर उनके पास सफिशिएंट नॉलेज थी रेवेन्यू सिस्टम की, तो उन्होंने एडवाइस करा Chandraguptamaurya को कि वह ऐसा रेवेन्यू सिस्टम बनाए जो कि साइंटिफिक प्रिंसिपल पे बेस्ड हो। लैंड टैक्स जो था वो मेन सोर्स था गवर्नमेंट के इनकम का। लैंड टैक्स में जो प्रोड्यूस हुआ, टोटल प्रोड्यूस में से वन फोर्थ से लेकर वन सिक्स तक जो भी प्रोड्यूस आ रहा है वो देना पड़ता था, तो वो लैंड की फर्टिलिटी पे भी डिपेंड करता था। लैंड टैक्स को उस टाइम पे भागा बोलते थे। लैंड टैक्स के अलावा कुछ और भी टैक्सेस इम्पोज किए जाते थे जो कि गवर्नमेंट लेती थी। कुछ एग्जाम्पल रखे forest exports etcetera. Spy system, king जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे स्पाई डिपार्टमेंट को। स्पाई जो होते थे वो किंग ही अपॉइंट करते थे स्पाई को कलेक्ट करने के लिए इंफॉर्मेशन या सीक्रेट्स, जो कि रिपोर्ट बना के उन्हें देते थे उनके ऑफिसर्स या जिनके भी ऊपर भी उन्हें नज़र रखने के लिए कहा होता था। दो टाइप्स के स्पाई होते थे, जो कि सबसे पहला था जिसमें एक ही प्लेस पे रह के वो सीक्रेट्स जानते थे। दूसरी बार जो स्पाई होते थे, दूसरी कैटेगरी जो स्पाई थे, वो जगह जगह जाके ट्रेवल करते थे मतलब, और सीक्रेट्स निकलवाते थे या सीक्रेट्स पता लगाते थे। दूसरा आता है अब मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन। मिलिट्री बहुत ही अच्छी थी, मतलब उनकी आर्मी जो थी वो बहुत बड़ी ह्यूज थी और एफिशिएंट आर्मी थी जो एम्पायर को प्रोटेक्ट करती थी। उनकी आर्मी में बहुत ज़्यादा एलिफेंट्स और बहुत सारी चीज़ें, छः लाख के आसपास इन्फेंट्री थी, थर्टी थाउजेंड के आसपास कैवलरी थी, एलिफेंट्स थे नाइन थाउजेंड, एट थाउजेंड चारोट्स थे। तो बहुत ज़्यादा इतनी अच्छी आर्मी थी उनके पास और सफिशिएंट सैलरी मिलती थी सोल्जर्स को। एक डिपार्टमेंट था जो कि स्टैब्लिश किया था जिसके अंदर थर्टी मेंबर्स थे, मतलब एक काउंसिल टाइप था, जो कि बाद में छः बोर्ड्स में बटा और छः बोर्ड्स में हर एक बोर्ड्स में पाँच पाँच मेंबर थे। तो इसमें board of navy, infantry, cavalry, elephant, chariots, transport थे। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है पर इनके नाम ज़रूर इंपॉर्टेंट है। और बहुत ही अच्छे इक्विपमेंट्स थे सोल्जर्स के लिए, किंग के लिए, लड़ाई वगैरह में। कंक्लूजन, कंक्लूजन मतलब एडमिनिस्ट्रेशन का कंक्लूजन। हम ये बोल सकते हैं एडमिनिस्ट्रेशन जो था वो बहुत ही अच्छा एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन था Chandraguptamaurya के टाइम का, उनके टाइम पीरियड का, और इसी वजह से मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन कहलाता है उस टाइम का, उस डायनेस्टी के जो एडमिनिस्ट्रेशन का वर्क था वो बहुत अच्छा था, इसी वजह से हम उसे कहते हैं मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन। तो ये पूरा चैप्टर था, मैंने बहुत अच्छे नोट्स बनाए और ये जो आखिरी एडमिनिस्ट्रेशन वाला जो टॉपिक है सारा, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है। और मुझे थोड़ा टाइम लग गया वीडियो बनाने में क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर मैं एक लेने वाली थी, तो ये वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका सेकंड पार्ट जल्दी आ जाएगा। और ये थी पूरी वीडियो। Thanks देखने के लिए। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरा चैनल। बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है इसे बनाने में क्योंकि नोट्स बनाने पड़ता है, फिर रिकॉर्ड भी कई बार ख़राब हो जाता है, रिकॉर्डिंग कहीं चली जाती है, नोट्स कहाँ हो जाता है, तो इसे थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन मेरी वीडियो जल्द आएगी, प्लीज़ इसे ज़रूर देखिएगा।